हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स हम आज की वीडियो में बात करेंगे BSF CISF result के रिगार्डिंग। यानी कि आपको पता है जो आपका एट नवंबर को एग्ज़ाम हुआ था, उसकी BSF ने उसी दिन अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट कर दिया था रिजल्ट की टेंटेटिवली डेट का। ठीक है, जो डेट 24 का उन्होंने करा हुआ था, वो नोटिफिकेशन भी हम आपको इसमें दिखाने वाले हैं। और आपके जो भी डाउट आ रहे थे बच्चों के, क्या हमारे नंबर हम कैसे चेक करेंगे और जो भी हमारा रिजल्ट आएगा क्या हमारे मार्क्स उधर शो होंगे, हमारे कितने मार्क्स आए होंगे और कट ऑफ भी उधर लिखा होगा, सब कुछ आपको लिखा होगा। ऑफिशियल वेबसाइट कौन सी रहेगी, ऑफिशियल वेबसाइट आपने कैसे चेक करनी है, जब रिजल्ट आएगा आपको क्या क्या करना है, पूरा डिटेल में आपको इधर बताया जाएगा। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आने वाला सारा update, jobs regarding, education regarding time to time मिलता रहे। सबसे पहले मैं बात करता हूं जो आपका रिजल्ट डेट है। सबसे पहले आपको इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ बात करते हैं। जे रहा फ्रेंड्स ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो BSF का है, ठीक है। आपने जो नोटिफिकेशन पहले भी देखा होगा, इधर आप देख सकते हो the written result of written examination as well as shortlisted candidate for the medical examination will be tentatively published on 24 November 2020, यानी कि 24, यानी कि कल की जो डेट इन्होंने बोली हुई है, पूरी कंफर्म नहीं बोली हुई है, टेंटेटिवली बोली हुई है। यानी कि आपका जो इधर चांस है 80% इसका चांस बन रहा है, आपका जो रिजल्ट है कल का आ जाएगा। टेंटेटिवली का मतलब होता है कंप्लीटली कंफर्म नहीं है, ठीक है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, बट आपका जो रिजल्ट है वो जल्दी आ जाएगा। यानी कि अगर कल तो इसका पूरा चांस है, अगर कोई भी अपडेट होगा तो वो कल आपको अपडेट कर दिया जाएगा आपके रिजल्ट में अगर कोई डिले होगा। अब बात करूं आपको जो रिजल्ट होगा वो कहां पे चेक करना है, ठीक है, आपकी जो रिजल्ट की पीडीएफ होगी वो कहाँ पे आएगी, वो अब मैं आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट बताता हूँ कैसे उसको चेक करना है। वीडियो में अंतिम तक बने रहना ताकि आपको भी इसके रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। आप अपने कोई भी ब्राउज़र में आ जाइए, क्रोम पे आ जाओ, गूगल पे आ जाओ, जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हो, ठीक है। जब आप ब्राउज़र पे आ जाओगे, ब्राउज़र पे आपने क्या सर्च करना है, BSF official website, जब B S F dot N I C जब B S F official website लिखोगे, ठीक है। BSF official website लिखने के बाद आपके पास क्या आ जाएगा, ऐसा प्रीफेस ओपन होगा। ऐसा प्रीफेस ओपन होने के बाद B S F dot G O V dot in पर आप जब क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके पास इधर ऐसा साइट ओपन हो जाएगा, ठीक है। कोई हिंदी में पढ़े, जो साइट ओपन होगा वो आपका किस में होगा, हिंदी में होगा। ऊपर भी आप इधर नोटिफिकेशंस देख सकते हो, जो इधर नोटिफिकेशंस आ रही हैं, ये इधर detail medical examination, written test for the post of constable, ये सब कुछ हिंदी में आपका नीचे करोगे स्क्रॉल डाउन आपका सब कुछ इधर हिंदी में दिखेगा। अगर आपको हिंदी में दिख रहा है, ऊपर आप इधर देख सकते हो आपकी इधर लैंग्वेज बनी हुई है, आप इधर से इसको इंग्लिश कन्वर्ट कर सकते हो। जब आप इसको इंग्लिश कन्वर्ट कर दोगे तो आपके पास जो सारे मैसेजेस होंगे, सारी इंफॉर्मेशन होगी, वो किस में आएगी, इंग्लिश में आएगी। अब आप नीचे आ जाइए, नीचे चल के अब हम बात करते हैं, इधर आपके पास लिखा होगा व्हाट्स न्यू, ठीक है, व्हाट्स न्यू लिखा हुआ है, इधर आप देख सकते हो, इधर नोटिफिकेशन पे व्हाट्स न्यू लिखा हुआ है, ठीक है।
जो भी नोटिफिकेशन कल अपडेट होगा व्हाट्स न्यू पे ही आएगा, जो आपका रिटर्न अपडेट था, ठीक है, कांस्टेबल रिटर्न एग्जामिनेशन का अपडेट था वो भी इधर ही अपडेट आया हुआ था। और डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन जो आपका एसआई या इंस्पेक्टर का था, ठीक है, bsf में, उसका जो डिटेल एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन था वो भी इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आया हुआ था, ठीक है। ऊपर जो कल का नोटिफिकेशन है, इनका जो मेडिकल एग्जामिनेशन था वो अब इसी नवंबर होना था, वो हो चुका है, ठीक है। अब जो result का नोटिफिकेशन है वो भी आपकी इसी वेबसाइट पे आएगा, इसी जगह आएगा, इसी सेम पे आएगा, ठीक है। व्हाट्स न्यू पे आपको दिखेगा जो भी इनकी वेबसाइट ओपन हो रही है, ठीक है, इधर ही आपको दिखेगा। कल इस पर ट्रैफिक भी बड़ा रहेगा और ओपन भी जल्दी नहीं होगा। आपके पास जो पीडीएफ है पहुंचने में थोड़ा टाइम लगेगा। अगर result update होगा आपको चैनल के माध्यम से जल्दी पता चल जाएगा। जब भी result डिक्लेयर होगा उसके आने के थोड़े समय में आपको result का पता चल जाएगा। आपका जो result है वो bsf ने डिक्लेयर कर दिया। अगर कोई भी अपडेट होगा bsf रिगार्डिंग result डिले में या resultout में आपको तुरंत अपडेट कर दिया जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपका जो भी result आएगा वो इसी वेबसाइट पे देखेगा, फुली पीडीएफ आपको दिखेगी। मैं आपको पीडीएफ दिखाता हूं कैसे आपका result आता है। ये देखिए, जो मेडिकल एग्जामिनेशन का bsf की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट हुआ था वैसा ही इधर result रहता है। ऐसे आपका रोल नंबर लिखा होगा, रैंक लिखा होगा, कैंडिडेट नेम लिखा होगा, कैटेगरी लिखा होगा, जर्नल लिखा होगा और उसके बाद जहाँ पे इधर इन्होंने यूनिट लिखा हुआ है, यूनिट की जगह आपके मार्क्स होंगे, ठीक है। इधर अपडेट इतना सही आपको करना था। इस वीडियो में बस इतना ही।